जो आज का टॉपिक है, जहाँ से स्टार्ट कर रहे हैं, वो है Iron Dome से। Can you see this picture? Imagination है कि इधर से जो मिसाइल्स आ रहे हैं उसको ये मिसाइल्स क्या कर रहे हैं, डिस्ट्रॉय कर दे रहे हैं। Iron Dome क्या होता है, अगर वन लाइन में तुम लोगों को बताना है ना, तो मैं इतना बताऊंगा कि जितने सारे भी मिसाइल्स आ रहे हैं एनिमी के, अगर उसको हवा में ही कोई डिस्ट्रॉय कर दे रहा है, उस मिसाइल डिस्ट्रॉइंग कैपेसिटी का नाम है Iron Dome. और ये किसके पास है? इसराइल के पास है। अगर उसके टेरिटरी में कोई भी मिसाइल आ रहा है, कोई भी एनिमी कंट्री का, तो वो हवा में ही गिरा देगा। और इसका जानते हो कितना परसेंट एक्यूरेसी है? 96% का, जो कि बहुत ही ज़्यादा हाई है। तुम इतना समझो ना, कोई इसके ऊपर 100 मिसाइल से अटैक कर रहा है और उसमें क्या हो रहा है कि सिर्फ 4 मिसाइल ऐसे हैं वो हिट कर रहे हैं, 96 को ख़त्म कर दिया जा रहा है। और इसी को यूक्रेन और रशिया के मामले में भी अगर तुम निकाल के देखो तो तुम्हें समझ में आएगा कि रशिया क्या कर रहा था, हंड्रेड्स ऑफ हंड्रेड मिसाइल से अटैक कर रहा है और सारे के सारे मिसाइल लग रहे हैं। तुम्हें ये समझ में आना चाहिए। देखो डिफेंस हो पा रहा है पर आराम से 50% ही डिफेंस हो पा रहा है, और वो भी डिफेंस कैपेबिलिटी तब आ पा रहा है यूक्रेन के पास जब ये सारे डिफेंस कैपेबिलिटी उसको यूएसए या फिर नेटो नेशंस ने दिया है। नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन के जितने सारे भी कंट्री हैं वो सब क्या कर रहे हैं, चंदा कर करके यूक्रेन को सपोर्ट कर रहे हैं, यूक्रेन को मिलिट्री सप्लाई दे रहे हैं। तो ये जो टेक्नोलॉजी है ना, वो मोर देन एडवांस्ड है, फुल प्रूफ टेक्नोलॉजी है, ऐसा कोई टेक्नोलॉजी दुनिया में नहीं है। इसराइल की कहानी जो है वो सिंपल यही है कि वो एक ऐसा जगह फंसा हुआ है जिसके चारों ओर, कंसिडर करो कि ये इसराइल है और इसराइल ऐसा जगह फंसा हुआ है कि उसके चारों ओर कौन से हैं, मुस्लिम कंट्रीज हैं। और मुस्लिम कंट्री भी ऐसे हैं कि उनके साथ जब वार हुआ था तो ये सारे कंट्रीज को, चाहे वो जॉर्डन हो, चाहे वो लेबनान हो, चाहे वो इजिप्ट हो, चाहे सऊदी अरेबिया लेड फोर्सेस हो, सब कोई को वो हरा चुका है और उनके सारे प्लेसेस को भी क्या कर चुका है, कब्जे में करके रख चुका है। उसी तरह का एक जगह है जिसको कहते हैं gaza स्ट्रिप, gaza पट्टी। और gaza पट्टी से क्या होता है ना, बार बार इस तरह के मिसाइल से अटैक होता है और Iron Dome क्या करता है, सक्सेसफुली उसको डिस्ट्रॉय कर देता है। और ये न्यूज़ में क्यों आ गया है, फिर से क्या कारण हो गया कि Iron Dome के बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं? तो Iron Dome को सक्सेसफुली फिर से टेस्ट किया गया है उसका नेवल वर्जन, मतलब अभी तक ये लैंड वर्जन था, अब नेवल वर्जन को भी टेस्ट कर लिया गया है। लड़ाई तीन जगह हो सकती है, लैंड में, नेवी में यानी कि सी में, और तीसरा है एयर में। कि समुद्र के रास्ते भी अगर मिसाइल से कोई हमला कर रहा है तो उसको भी क्या कर सकता है, Iron Dome जो है वो सक्सेसफुली डिस्ट्रॉय कर सकता है। अबाउट इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग समझते हैं कि Iron Dome है कैसा, क्या करता है, किस तरह से काम करता है। पहला ऐसा सिस्टम है जो कि लड़ाई में कारगर साबित हुआ है 96 परसेंट का एक्यूरेसी के साथ। इसका कुछ जो फायदा है, air dome is a mobile air defence system. Mobile मतलब तुम लोग समझते हो, मोबाइल मीन्स होता है कि जो एक जगह से दूसरे जगह तक मूव कर सके। तो ये जो तुम देख रहे हो ना, जिसमें बहुत सारे ये Iron Dome में मिसाइल्स जो हैं वो लगाए जाते हैं, इसको तुम क्या कर सकते हो, एक जगह से दूसरे जगह ले जा सकते हो और ये कंटिन्यूअसली मूव होते रहता है, कोई एक जगह फिक्स नहीं रहता है। समझ में आ रहा है? इससे क्या होता है, एक लार्जर एरिया में आप सिक्योरिटी प्रोवाइड कर सकते हो। Iron Dome is a mobile air defence system design to intercept and destroy short range rocket and artillery shells fired from a distance of 4 to 70 kilometre. मान लो कि जो भी रॉकेट लॉन्च हो रहा है इजराइल के तरफ और उसका जो रेंज है वो चार किलोमीटर से लेके सत्तर किलोमीटर तक है, तो उसको इंटरसेप्ट करेगा, उसको पकड़ लेगा कि अच्छा वहां से रॉकेट जो है वो लॉन्च हुआ है, और फिर उसको मिड एयर में, मतलब कि हवा में ही क्या करेगा, डिस्ट्रॉय कर देगा। एक मोबाइल यूनिट होता है ना, एक Iron Dome यूनिट होता है, उसमें तीन मिसाइल लॉन्चर्स होते हैं जिससे मिसाइल लॉन्च होंगे, और उसमें बीस इंटरसेप्टर्स होते हैं जो कि ये पता करते हैं कि कहाँ से मिसाइल का लॉन्च हुआ है, फिर उसको डिस्ट्रॉय करते हैं। Iron Dome क्या करता है, रडार से पहले हम लोग पता कर लेते हैं, रडार क्या करता है, पता कर लेता है कि कहाँ पर से वो फायर हुआ, फिर उसके बाद फिर क्या करता है, Iron Dome फायर करता है अपना मिसाइल को। ये मिसाइल जो है वो इंटरसेप्ट करेगा कि कहाँ से दूसरा एनिमी का मिसाइल आ रहा है, और उसके बाद फिर उसको मिड एयर में ही डिस्ट्रॉय कर देगा। इसको डेवलप कौन किया है, ये इंपॉर्टेंट है। इसका नाम तुम लोग बहुत बार सुने होंगे, रफाल। तो रफाल असल में हम लोग यूज करते हैं क्योंकि रफाल जो है वो फाइटिंग एयरक्राफ्ट है जो कि भारत के पास आया है। छत्तीस एयरक्राफ्ट हम लोगों ने कहाँ से खरीदा है, फ्रांस से खरीदा है। तो इसको डेवलप करने वाला भी वही कंपनी है जिसका नाम है रफाल एडवांस डिफेंस सिस्टम। लेकिन वो अकेले नहीं, वो इजराइल एरोस्पेस इंडस्ट्री के साथ मिलके इसको क्या किया है, डेवलप किया है। पहला पॉइंट इसमें क्या लिखा है, 2011 में इसको इंडक्ट किया गया, बना करके ऑपरेशनल किया गया था, और इसने अभी तक हजारों रॉकेट को इजराइल में गिरने से रोका है, मिड एयर में ही डिस्ट्रॉय कर दिया है। एनिमी का रॉकेट फायर किया गया, यहाँ से एनिमी अपना रॉकेट को फायर किया गया। रडार सिस्टम है, रडार क्या करता है, सिग्नल भेज के पता कर लेता है कि अच्छा रॉकेट यहाँ से फायर हुआ है। Control system estimate impact point, जो कंट्रोल सिस्टम है वो पकड़ लेता है कि ये रॉकेट कहाँ गिरने वाला है। ये क्या करता है फिर Iron Dome क्या करता है, लॉन्च करता है मिसाइल को। Can you see out here, ये Iron Dome लॉन्च करता है और बीच एयर में ही क्या करता है, missile explode near rocket destroying it. यहीं पर जो Iron Dome का मिसाइल है वो एक्सप्लोड कर जाता है, जिससे ये भी मिसाइल जो होता है वो एक्सप्लोड कर जाता है। मतलब वो नहीं हो रहा है कि इधर से मिसाइल आया और इधर से मिसाइल आया उसका टिप में मार दिया, ठीक ना, वो रामायण नहीं चल रहा है। यहाँ पर क्या चल रहा है कि इसके सामने यहाँ ब्लास्ट करेगा, जिसका, जिसके वजह से ये इम्पैक्ट होगा और पूरा ब्लास्ट हो जाएगा। एक तरह से देखा जाए तो हमको लगता है रामायण से ही सोच के निकाला है क्या, हो सकता है। पहले टेक्नोलॉजी था, अब नहीं है, तो अब फिर से बनाया जा रहा है। वाह, क्योंकि ध्यान से देखो ना, ऐसा ही वो मूवी, वो जो रामायण का सीरियल था वैसा ही होता था। एक इधर से आया, एक इधर से आया, दोनों बीच में ही टकराए और डिस्ट्रॉय हो गया। यही कर रहा है इसराइल। ये देखो रॉकेट यहाँ से लॉन्च हुआ, Iron Dome क्या करेगा, डिटेक्ट करेगा इंस्टेंटली, और फिर टीम ऑफ सोल्जर फिर Iron Dome का मिसाइल को छोड़ेंगे और मिड एयर में ही ब्लास्ट कर देगा, मिड एयर में ही उड़ा दिया। Every Iron Dome day night, cloud हो, विंड हो, रेन हो, सब में काम करेगा। शॉर्ट रेंज, मीडियम रेंज चार से सत्तर किलोमीटर तक काम करेगा और एक साथ मल्टीपल रॉकेट को भी छोड़ सकता है। You can several Iron Domes है, कोई एक दो Iron Domes नहीं है, सेवरल Iron Domes है जो कि मोबाइल है, एक जगह से दूसरे जगह पर ले जाया जा सकता। देखो ये देखो नेवी वाला वर्जन है जिसका अभी फुल्ली टेस्ट किया गया। ये सारे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है Iron Dome से रिलेटेड, उसको आप लोग याद रखिए क्योंकि डायरेक्ट क्वेश्चन UPSC या फिर उस तरह के एग्जाम में पूछ देगा।